नमस्कार दोस्तों, हेल्पफुल चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज का टॉपिक है कि जी हाँ, आपके नाम से, ओनली नाम से, आप लोग अपने नाम से जान सकते हैं कि आपका वैवाहिक जीवन अच्छा होगा, बुरा होगा और विवाह किस आयु में होगा। ये सारी चीज़ें सिर्फ केवल नाम से पता कर सकते हैं अपने बारे में और आपको बिल्कुल एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन मिलेगी। इस तरीके से आप लोग आजमा के भी देख लीजिएगा और इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग भी करके देखिएगा और कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चैनल के रेड बटन होगी, इसको क्लिक कर लीजिए, उसके बगल में रिंग बेल होगी, इसको प्रेस कर दीजिए ताकि नई वीडियो अपलोड होने पर नोटिफिकेशन के रूप में मिल जाए। समस्याएं हो मेल कर दीजिएगा nitin549@gmail.com पर। डिस्क्रिप्शन में मेल आईडी है। क्लासेस स्टार्ट है लोशो की, वैदिक, केपी, लाल किताब, टैरो, पामिस्ट्री, वास्तु, मैच के प्रेडिक्शन की क्लास स्टार्ट है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। अब चलते हैं टॉपिक की तरफ कि आपके नाम से, जी हाँ नाम से आपने बहुत सारी वीडियो देखा होगा कि नाम से किस तरीके से शादी कब होगी है, बट ये इस तरीके को अब एक बार जरा सा आजमा के देखिए और फिर बताइएगा। दोस्तों यहाँ पे मैंने दो नाम लिए हैं, एक लड़के का और लड़की का। यहाँ पे लड़के का नाम लिया है राहुल सिंह और प्रिया वर्मा लड़की का नाम लिया है। ठीक है, अब यहाँ पे जो हम लोग नेम का टोटल निकालते हैं वो हम चैल्डियन टेबल से निकालते हैं, वो आप लोग कर लेना। तो इसमें आपको करना क्या है, आपको पूरे नेम का टोटल का नहीं निकालना है। आपको जैसे यहाँ पे राहुल लिया है तो राहुल का नेम टोटल आठ आता है, सिंह का टोटल आठ आता है। ठीक है, यहाँ पे प्रिया का टोटल चार आता है, वर्मा का टोटल नौ आता है। ठीक है, अगर कुछ गलती हो तो क्षमा करिएगा। अब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, काल पुरुषा। जी हाँ, आप लोग वैदिक कुंडली तो जानते ही हैं, उसमें काल पुरुषा कुंडली यानी जो काल पुरुषा कुंडली होती है एक से लेके मीन राशि यानी कि मेष से लेके मीन राशि तक का होती है स्टार्टिंग। तो यहाँ पे मैंने काल पुरुषा कुंडली बनाई है। यहाँ पे मेष जो आपकी लग्न कुंडली होती है, आपके लग्न में यहाँ पे एक से लेके बारह राशियां लिखी हैं और आपको अपने आपके भी यहाँ पे जहाँ पे एक नंबर मैंने लिखा है आपकी कुंडली में, वहाँ पे कोई भी नंबर लिखा हो सकता है एक से लेके बारह नंबर तक, तो वही आपके लग्न का स्वामी होता है। लेकिन वो सब चीज़ों हमें नहीं पढ़ना है, हम इसको यहाँ पे सिर्फ एक पहले घर में जो यहाँ पे एक नंबर लिखा है वही आपको एक नंबर मानना है और पूरा उसका पूरा एक सर्किल से पूरा करते हुए बारह नंबर तक का आना है। तो ये एक नंबर पे मेष, दो नंबर पे वृष राशि, तीन नंबर पे मिथुन राशि, चार नंबर पे कर्क, पांच पे सिंह, छह पे कन्या, सात पे तुला, आठ पे वृश्चिक, नौ पे धनु, दस पे मकर, ग्यारह कुंभ, बारह मीन। ठीक है, तो अब इसमें कैसे पता करना है कि इनकी शादी जल्दी होगी या लेट होगी, या शादी का जो, जो स्तर होगा वो अच्छा होगा या बुरा होगा, या फिर शादी कैसी रह जाएगी इनके लाइफ में। तो इनको यहाँ पे देखेंगे राहुल सिंह का जो टोटल नहीं करना है हमें, सिर्फ राहुल का नंबर देखना है आठ और सिंह का भी नंबर आठ। तो आठ नंबर आप लोग देखते हो कि काल पुरुषा में कौन सी राशि आती है, वृश्चिक, यानी कि कुंडली का आठवां घर आता है। शादी आठ नंबर शनि का है और लेट है, आठ अष्टम भाव है, दुष्ट स्थान है, तो यहाँ पे शादी लेट होगी, विवाह में अड़चने आएंगी, मैरिज लाइफ में कुछ ना कुछ समस्या रहती ही रहेगी। ठीक है, और फिर उसके बाद यहाँ पे हम लोग एक मिनट दोस्तों, दूसरी बात यहाँ पे, अब यहाँ पे प्रिया वर्मा को देखेंगे तो यहाँ पे इसका टोटल जो है कर्क, यहाँ पे प्रिया का टोटल आता है चार, वर्मा का टोटल आता है नौ, ठीक। तो यहाँ पे प्रिया देख लीजिएगा कि चार नंबर कौन सी कर्क राशि आती है और नौ नंबर जो यहाँ पे धनु राशि आती है, ठीक है। तो चार नंबर कर्क और नौ नंबर धनु राशि, तो चार नंबर आप लोग जानते हो कि कुंडली का सुख भाव होता है, सुखेश होता है, मकान, वाहन, प्रॉपर्टी, इन सबसे संबंधित माता का घर होता है। नौवां घर जो होता है विदेश का होता है, भाग्य भाव का होता है। तो शादी यहाँ पे जल्दी होगी और शादी के बाद भाग्यवर्धक होगा। यहाँ पे इसका जो हस्बैंड या वाइफ जो भी होगी, पति या सुंदर होगा और पैसे वाला होगा और नौ शादी भाग्यवर्धक का काम करेगी। तो इस तरीके से आप लोग भी अपना निकाल सकते हो, उसका रेशियो इस तरीके से आप लोग कर सकते हो। तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी शादी जीवन लेट होगी या जल्दी होगी या फिर कैसे होगी। तो धन्यवाद दोस्तों हेल्पफुल चैनल को देखने के लिए please please subscribe the channel. समस्या हो तो मेल कर दीजिएगा nitin549@gmail.com पर, डिस्क्रिप्शन में मेल आईडी है। धन्यवाद दोस्तों हेल्पफुल चैनल को देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल.